हे गाइस मेरा नाम है पिंकी और मैं स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel army family lifestyle में। तो गाइस आज का हमारा ब्लॉग कुछ रेसिपी का है और वो भी डिनर रेसिपी का है। तो हमारे डिनर में बन रहा है chicken curry की रेसिपी। तो chicken curry बन रहा है तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि मैं इसे कैसे बनाती हूँ। बहुत ही ईजिली वे में बनाती हूँ मैं और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गाइस तो आप देख सकते हैं ओनियंस को भी कट करके रखा है और मैं ग्रीन चिली काट रही हूँ और उधर मैं चिकन को भी वाश करके रख लिया है। और आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा चिली का यूज़ कर सकते हैं। मैं कम खाती हूँ तो कम यूज कर रही हूँ। अगर रेड हो आपके पास तो और बेटर है। मेरे पास रेड नहीं थी तो मैं ग्रीन ही डाल रही थी, उससे टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं है। और इधर हमारी कढ़ाई भी का तेल भी हीट हो चुका था तो उसमें मैंने जीरा डाल रखा है। जीरा को अच्छे से भून लेंगे हम गोल्डन होने तक, ब्राउन होने तक। उसके बाद हम इसमें ओनियंस वगैरह डालेंगे। तो गाइज आप देख सकते हो हम चिकन दिखा रहे हैं, चिकन का लेग पीस दिखा रहे हैं। और अच्छे से जब फ्राई हो जाएगा तो अब हम इसमें ओनियंस वगैरह डालेंगे। तो आप देख सकते हो ये ब्राउन जैसा हो गया है। अब हम इसमें ओनियंस को अपना डाल के इसको मतलब लाइट फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। ज़्यादा फ्राई करने से ना ये क्या है ना, जो ओनियंस है ना ये टाइट हो जाती है, फिर ये वाटर रिलीज़ नहीं करती है और चिकन के साथ ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाती है। तो गाइज हम इसको लाइट, बस लाइट फ्राई करेंगे और चिकन के साथ ताकि मिक्स हो जाइए। तो आप गाइज देख सकते हो ये लाइट फ्राई हो चुका है। अब हम इसको चिकन डालेंगे इसमें और चिकन को डाल के अच्छे से हम फ्राई करेंगे। तो गाइज़ हमने बहुत चिकन खा, खाते हैं हम, कभी मार्केट खाते हैं, कभी घर खाते हैं। गाइज़ ये बहुत ही ईज़िली बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है गाइज़, आप ज़रूर बना के ट्राई करना। गाइज़ कभी-कभी हम मार्केट में जाते हैं ना, चिकन क्या है ना बहुत ही टेस्टी दिखता है, बहुत ही कलरफुल दिखता है, बट वो खाने में उतना टेस्ट नहीं आता है। तो वो फूड कलर यूज करते हैं, नेचुरल कलर जैसे होता है ना हल्दी का पाउडर, हल्दी से ही हम कलर दे सकते हैं कोई भी खाने में, बशर्ते उसको हमें कब डालना चाहिए और कैसे डालना चाहिए इसका हम यूज करना नहीं जानते। तो गाइज हम बताएंगे आप सभी लोगों को कि जब हम कभी भी पनीर की रेसिपी बनाएं या फिर चिकन की या फिर किसी भी चीज़ में हमें कलर का यूज करना है तो कैसे कलर आएगा मैं बताऊंगी। तो मैं अभी स्वाद अनुसार नमक भी डाल रही हूँ। अब हम इसमें हल्दी पाउडर का यूज करेंगे। जब हम हल्दी पाउडर का यूज करते हैं ना गाइज, इसको हम तेल के साथ ही हमें फ्राई कर लेना चाहिए। जब हम हल्दी पाउडर को तेल के साथ फ्राई करेंगे ना गाइज, तो इसकी कलर आप रूपी मतलब नेचुरली कलरफुल दिखेगी, ये बहुत ही अच्छी दिखती है।
तो गाइज़ मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊँगी कितना मतलब अच्छा इसका कलर आ गया है। मैंने कोई भी फूड कलर नहीं यूज़ करती हूँ, इसका खुद पे खुद हल्दी का ही कलर आता है। क्यों? क्योंकि मैं तेल के साथ ही हल्दी को फ्राई करती हूँ। आप देख सकते हो मैंने इसको मतलब फ्राई कर रही थी जब चिकन को और ओनियंस को तभी मैंने डाल दिया, क्योंकि ये तेल के साथ ही ये फ्राई हो जाएगा हल्दी, तब कलर बहुत ही अच्छा आता है गाइस। तो आप देख सकते हो हमारा जो ओनियंस है वो वाटर भी रिलीज कर चुका है और मैं मिक्स कर रही हूँ। जब ये ओनियंस वाटर रिलीज कर देता है ना गाइस, तो चिकन भी अच्छे से पक जाता है और ओनियंस भी मिक्स हो जाता है अच्छे से। तो आप देख सकते हो मसाले में मैंने क्या यूज कर रही हूँ। मसाले में मैंने गोल मरीच, अदरक और दालचीनी और हल्दी पाउडर थोड़ा सा और जीरा, और साथ में उधर दो मैंने इलायची छोटी वाली रखी है और मैं साथ में दो लौंग का यूज करती हूँ। आप देख सकते हैं दो लौंग। मैंने एक के जी चिकन के लिए इतना यूज़ किया है। एक के जी में थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा होगा, हमें नहीं उतना पता। तो मैंने अब मिक्स कर लिया है सारे मसालों को एक साथ। अब मैं इसको चिकन के साथ, चिकन में डालूँगी, देख सकते हो। और इसको अच्छे से मिक्स करके इसको अच्छे से फ्राई होने देना है। लो मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई होने देना है गाइस। थोड़ा टाइम लगता है, ज़्यादा भी टाइम नहीं लगता है, करीब मतलब आधा घंटा में बन जाता है गाइस। और आधा घंटा पच्चीस मिनट में ये चिकन बन जाता है और बहुत ही ईज़िली और बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस। तो आप देख सकते हैं हमने छोटकू सा टोमेटोज कट कर रही हूँ। ये जो टोमेटोज ज़्यादा बड़ा नहीं लेना चाहिए, छोटा ही लेना चाहिए, क्योंकि खट्टी खट्टी सी लगती है तो अच्छी नहीं लगती है। तो मैं थोड़ा सा ही ली हूँ ताकि इससे कलर भी आ जाता है अच्छी, मतलब हल्दी और टोमेटोज दोनों मिक्स होकर कलर भी और टेस्टी भी लगती है गाइस। तो इसको टोमेटोज को ज़्यादा बारीक भी नहीं कट करना है। मैंने तो ओनियंस भी रफली चॉप किया था और टोमेटोज भी आपके सामने टोमेटोज कट करके मैं दिखाई हूँ। ये आपको लास्ट पे गाइस बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि ओनियंस कहाँ गए, हमारे टोमेटोज कहाँ गए। तो आपको मैं दिखाऊंगी, अभी आप देख सकते हो। इसको मतलब ढक ढक के भी पकाना है, ऐसा नहीं कि बस ऐसे ही तो चिकन अच्छा से नहीं पक पाता है गाइस। इसको अपने अनुसार low to medium high flame पे पकाते रहना है। तो मैं अभी कवर करके अभी मैं पका रही हूँ। इसको अच्छे से चलाते रहना है गाइस, नहीं तो ये कब सट जाएगा, कब नीचे से चिपक के और जलने सा हो जाएगा, नहीं पता लगता है। तो गाइस हम समय समय पे इसको चलाते भी रहेंगे और इसकी खुशबू भी अच्छी आती है गाइस। तो आप देख सकते हैं मैं ढक के पका रही हूँ अभी, थोड़ा देर में पकाऊंगी, इसके बाद मैं चला के दिखाऊंगी आप सभी लोगों को। और उधर मैंने प्लेट में हरी धनिया रखी है, क्योंकि मैं हरी धनिया का भी यूज़ करती हूँ। इससे गाइस हरी धनिया से मतलब टेस्ट भी अच्छी आती है, खुशबू भी अच्छी आती है, दोनों ही अच्छी आती है। तो गाइस अब हम इसको चला के चेक करके देखेंगे। तो आप गाइस देख सकते हो इसका कलर खुद पे खुद आ रहा है। थोड़ा सा कैमरा दूर है इसलिए अच्छे से नहीं दिख रहा है, मैं बैक कैमरा से दिखाऊंगी आप सभी लोगों को। इसका कलर खुद पे खुद ये आ चुका है, आप देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा है। मैंने कोई भी फूड कलर यूज नहीं किया है।
आप देख सकते हो, देखने से ही पता लगता होगा गाइज़ कि ये कैसा मतलब अच्छा दिख रहा है कि नहीं। इसको मैं बैक कैमरा से भी दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैं बैक कैमरा से दिखा रही हूँ गाइज़ हमारी बन चुकी है अब चिकन। अब हम इसमें डालेंगे धनिया जो बारीक कटा हुआ था। जब हमारी चिकन बन गई, हमने इसमें थोड़ा भी वाटर यूज़ नहीं किया है। ये जो ओनियंस की वाटर ही है इसमें, मैं यूज़ नहीं करती हूँ ज़्यादा वाटर का। और गाइज़ इस तरीके से हमारा चिकन बन चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही ईज़िली और टेस्टी बना है, बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। एक बार ट्राई करिएगा आप भी। तो गाइज़ अब बन चुका है चिकन, एकदम बिल्कुल अच्छा सा आप देख सकते हो। तो comment करके बताना कि हमारा चिकन कैसा लगा देखने में। और गाइज़ फाइनली हमारी रोटी भी बन चुकी है और चिकन तो आप देख ही सकते हैं। गाइज़ मैं बहुत थक चुकी हूँ, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।